अध्याय तेरा प्रेम अपनी जलाने के लिए देदू और प्रेम ना रखूं तो मुझे कुछ भी लाब नहीं प्रेम धीरजवन्त है और कृपाल है प्रेम डहा नहीं करता प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता और फूलता नहीं वो अन्रीती नहीं चलता वो अपनी भलाई नहीं चाहता छुंजलाता नहीं पुरा नहीं मानता कुकर्म से आनंदित नहीं होता परन्तु सत्य से आनंदित होता है उसब बातें सह लेता है सब बातों की प्रतीती करता है सब बातों की आशा रखता है सब बातों में धीरच रखता है प्रेम कभी टलता नहीं भविश्य द्वानिया हों तो समाप्त हो जाएंगी भाशाए हो तो जाती रहेंगी ग्यान हो तो मिट जाएगा क्योंकि हमारा ग्यान अधूरा है और हमारी भविश्य द्वानी अधूरी परन्तु जब सर्गुसित आएगा तो अधूरा मिट जाएगा जब मैं बालक था तो मैं बालकों की नाई बोलता था बालकों का सा मन था, बालकों की सी समझ थी, परन्तु जब सियाना हो गया, तो बालकों की बाते छोड़ती, अब हमें तरपण में धुंदला सा दिखाई देता है, परन्तु उस समय आमने सामने देखेंगे, इस समय मेरा ग्यान अधूरा है, परन्तु उस समय ऐसी पूरी रीत से पहिचानूंगा जैसा मैं पहिचाना गया हूं परब विश्वास आशा प्रेम ये तीनों स्थाई हैं पर इन में सबसे बड़ा प्रेम है